Hello and welcome to SG Franchise Advice. मैं हूं आपका दोस्त सुमित। चलिए शुरू करते हैं naturals ice cream franchise review और सबसे पहले जानते हैं कि अगर कोई Fruit Ice Cream Business या सिर्फ आइसक्रीम बिजनेस ही शुरू करना चाहता है तो ऐसे सिचुएशन में Naturals franchise क्यों बढ़िया ऑप्शन है। दोस्तों, इंडिया में आइसक्रीम के तीन सबसे पॉपुलर फ्लेवर्स में से पहला है वनीला, दूसरा है आपने गेस कर लिया होगा चॉकलेट, और तीसरा बिल्कुल सही फ्रूट फ्लेवर। और जब फ्रूट बेस्ड आइसक्रीम की बात आती है तो Naturals आइसक्रीम का नाम दिमाग में सबसे पहले आता है और इसकी दो खास वजह हैं। पहले कि इंडिया में फ्रूट बेस्ड आइसक्रीम्स की जितनी बड़ी रेंज नेचुरल्स के पास है उतनी रेंज किसी और ब्रांड के पास नहीं है। दूसरी वजह है कि फ्रूट आइसक्रीम बेस्ड जितने भी ब्रांड्स हैं उनमें से शायद ही कोई ब्रांड होगा जिसकी देश में नेचुरल्स जितनी प्रेजेंस और डिमांड होगी। वैसे तो Naturals fruit based ice creams के लिए जाना जाता है, बट उसके पास नॉन फ्रूट फ्लेवर में भी आइसक्रीम की बढ़िया रेंज है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों, फ्रूट बेस्ड आइसक्रीम के साथ ना एक प्रॉब्लम होती है कि जो उसका मेन इंग्रेडिएंट है फ्रूट, वो सिर्फ अपने सीजन में आता है। तो जिन फ्रूट्स का पल्प प्रिजर्व किया जा सकता है उन फ्रूट्स की तो आइसक्रीम पूरे साल मिल जाती है, बट जिन फ्रूट्स का पल्प प्रिजर्व नहीं हो पाता है उनकी आइसक्रीम सिर्फ उनके सीजन में ही मिलती है, जिनके एग्जाम्पल आप अभी अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। दोस्तों, Naturals आइसक्रीम के दो फ्रेंचाइज मॉडल हैं। पहला है कियोस्क जो बेसिकली मॉल्स में किया जाता है, और दूसरा है पार्लर जो हाई स्ट्रीट या मार्केट एरिया में किया जाता है। तो natural ice cream franchise criteria क्या है इन दोनों मॉडल्स के लिए, चलिए अब वो जान लेते हैं। और सबसे पहले जानेंगे इन दोनों मॉडल्स के फ्रेंचाइज फीस और डिपॉजिट अमाउंट के बारे में। दोस्तों, as per natural ice cream website, अभी कंपनी अपने नए फ्रेंचाइजी से कोई भी फ्रेंचाइज फीस या किसी तरह का डिपॉजिट नहीं ले रही है, मगर वो भविष्य में ऐसा कर सकती है और जब वो करेगी वो इसका अपडेट अपनी वेबसाइट पर दे देगी। नेक्स्ट हम जानेंगे दोनों फ्रेंचाइज मॉडल के area requirement. Naturals ice cream franchise business के कियोस्क मॉडल में एरिया रिक्वायर्ड होता है सवा सौ से डेढ़ सौ square feet in a mall, और पार्लर मॉडल के लिए हाई स्ट्रीट में या मार्केट एरिया में 300 से 400 स्क्वायर फीट की जगह रिक्वायर्ड होती है। और यहाँ ध्यान देने वाली दो बातें हैं। पहला, कंपनी उनको फ्रेंचाइज देना प्रेफर करती है जिनके पास अपनी खुद की प्रॉपर्टी है, इन कंपैरिजन टू समवन जो रेंट पे प्रॉपर्टी ले रहा है। ये कंपलसरी नहीं है, ये सिर्फ प्रेफरेंस है। दूसरी बात है कि अगर फ्रेंचाइजी चाहे तो 400 स्क्वायर फीट से भी अधिक की जगह में थोड़ा ज्यादा इन्वेस्ट करके अपने आउटलेट को एक लाउंज का लुक दे सकता है और कंपनी इसको लेकर फ्लेक्सिबल है। तो चलिए आप जानते हैं Naturals franchise cost and investment इन दोनों मॉडल्स में। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किन जगहों पर या किन लोकेशंस पर नेचुरल्स अपनी फ्रेंचाइज नहीं दे रहा है। दोस्तों, Naturals franchise cost and investment जानने के लिए हमें दोनों फ्रेंचाइज मॉडल्स के सभी शुरुआती खर्चों को जोड़ना होगा और ये खर्चे हैं interiors plus furniture plus branding plus machinery plus equipments plus other expenses plus store opening plus stock. तो ये सब जोड़कर कियोस्क मॉडल में टोटल इन्वेस्टमेंट 15 लाख के करीब होता है और प्रॉपर्टी डिपॉजिट का अमाउंट ओवर एंड अबव इसके ऊपर है। वहीं पार्लर मॉडल में सभी खर्चों को जोड़कर टोटल इन्वेस्टमेंट 25 से 30 लाख के करीब आता है और इस अमाउंट के ऊपर प्रॉपर्टी डिपॉजिट का अमाउंट अलग है। तो जो दोस्त naturals ice cream franchise लेना चाहते हैं उनके लिए कंपनी ने तीन बहुत इंपॉर्टेंट बातें बताई हैं और इन तीनों इंफॉर्मेशन के बाद हम जानेंगे प्रॉफिट मार्जिन के बारे में। तो नेचुरल्स ने पहली इंफॉर्मेशन ये दी है कि कंपनी किसी भी कंसल्टेंट के थ्रू अपनी फ्रेंचाइज नहीं देती है। तो इनकेस अगर कोई आपसे ये कहता है कि वो पैसे देकर आपको फ्रेंचाइज दिला देगा तो तुरंत सावधान हो जाइए, क्योंकि ऐसा पॉसिबल नहीं है। दूसरा, जिनको भी नेचुरल्स की फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई करना है उनको कंपनी की वेबसाइट naturalilecreams.in पर जाकर अप्लाई करना होगा। और जैसे ही वेबसाइट पर जाएंगे ऊपर राइट हैंड कॉर्नर की तरफ आपको दिखेगा फ्रेंचाइज क्वेरी, उस पर क्लिक करिए, आप फ्रेंचाइज क्वेरी वाले पेज पर पहुंच जाएंगे। वहां पर आपको ये फॉर्म दिखेगा, बहुत सिंपल सा और आसान सा फॉर्म है, आप अपने आप तुरंत भर सकते हैं और, और इस फॉर्म को भर के सबमिट कर दीजिए। इनकेस अगर आपको कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम आती है फॉर्म भरने में तो आप नीचे कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। तीसरा, कंपनी ने यह बताया है कि वो कहां पर या किन लोकेशंस पर अभी अपनी फ्रेंचाइज नहीं दे रही है। तो एज पर नेचुरल्स कंपनी अभी नॉर्थ एंड ईस्ट इंडिया में फ्रेंचाइज नहीं दे रही है और वेस्ट एंड साउथ इंडिया के कुछ शहरों में जैसे कि मुंबई, नवी मुंबई, थाने डिस्ट्रिक्ट, पुणे, नासिक, नागपुर, इंदौर, सांगली, कोल्हापुर, बैंगलोर, बेलगाम, मैंगलोर, मणिपाल, उडुपी, हैदराबाद, गोवा, जयपुर एंड औरंगाबाद में कंपनी एज ऑफ नाउ नए फ्रेंचाइजीज नहीं देख रही है। इन शहरों में नेचुरल्स अपने एग्जिस्टिंग फ्रेंचाइजीज के थ्रू ही एक्सपैंड करेगा। तो जो दोस्त वेस्ट और साउथ इंडिया में है तो इन शहरों के अलावा वो किसी और शहर में है तो वो नेचुरल्स आइसक्रीम की फ्रेंचाइज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और मैं यहाँ पर आपको एक छोटी सी टिप देता हूं, अगर आपके शहर में कोई नया मॉल आ रहा है तो आपको वहां पर कियोस्क खोलने का ट्राई करना चाहिए, वहां आपको नेचुरल्स आइसक्रीम की फ्रेंचाइज मिलने का चांस अधिक होगा। दोस्तों अब जान लेते हैं naturals ice cream franchise margin, जो सेल का 35 टू 55% है डिपेंडिंग ऑन द प्रोडक्ट्स. और ये ग्रॉस मार्जिन है, मतलब किसी प्रोडक्ट में 35% मिलेगा और किसी में 55%। तो जब आप अपने ग्रॉस मार्जिन में से अपने ऑपरेशनल एक्सपेंसेस जैसे कि रेंट, सैलरी, इलेक्ट्रिसिटी, बाकी अदर एक्सपेंसेस घटा देंगे तो आपका नेट प्रॉफिट आ जाएगा। मगर दोस्तों यहाँ सबसे पहला और सबसे बड़ा सवाल कि क्या किसी को आइसक्रीम बिजनेस में उतरना भी चाहिए? अगर आप भी इस प्रश्न का उत्तर जानना चाहते हैं, वो भी डेटा के साथ, तो ये वीडियो आपके लिए है। Thank you for watching.